हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल Diploma Walla पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं ratio and proportion के बारे में। आज का हमारा जो टॉपिक होगा वो होगा ratio and proportion, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं अनुपात और समानुपात। हिंदी में बोलते हैं इसको अनुपात और समानुपात। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे समानुपात, ये हो गया। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि अनुपात क्या होता है और समानुपात क्या होता है। उसके बाद सीधे इसके प्रश्नों पे चलेंगे। इसमें देखिए बहुत कुछ आपको समझना नहीं है, बस क्वेश्चन की आपकी प्रैक्टिस करनी है कि कैसे हम अनुपात समानुपात से कैसे क्वेश्चन को अप्लाई करते हैं, कैसे डाटा अलग अलग अनुपात दिया रहता है तो उसको तुलना करते हैं। बस यही चीज़ यहाँ पे सीखना है। तो देखिए अनुपात क्या होता है, बेसिकली जो होता है ये ये समान राशि या समान जो संख्याएँ होती हैं उनके बीच में आपस में तुलना होता है। जैसे ये कह दिया जाए कि ए बी का दो गुना है, तो बी का दो गुना है मतलब बी एक रहा होगा तो इसका दो गुना होगा, यानी इसका तुलना हो गया कि बी जो ए जो है वो बी का क्या है, दो गुना है, तो ये अनुपात बन जाता है सीधे। इसी तरह से और भी आपसे कह सकता है कि जैसे कि दस लीटर में दो लीटर पानी है तो दस में कितना पानी है, दो लीटर, तो अनुपात बनाया जाए तो ये कहा जा सकता है कि पाँच में एक पानी है या दस में दो पानी है, तो ये इस तरह से आपका अनुपात बनता है। और समानुपात क्या होता है, देखिए जैसे कि कह सकता है आपसे कि दो अनुपाते पाँच, एक राशि है, क्या है, दो अनुपाते पाँच, तो ये समान अनुपात कब होगा, जैसे कि इसको आप हम ये कह सकते हैं कि चार अनुपाते दस, ये दोनों क्या है समान, मतलब अनुपात का तुलना अनुपात से जब किया जाता है तो उसको हम समान अनुपात समान अनुपात कहते हैं। अब देखिए ये समान अनुपात कैसे होगा कि ये दो अनुपाते पाँच है और इसको हम समान अनुपात अगर बनाए तो ये भी देखिए दो अनुपाते पाँच ही है। तो कहने का मतलब यही है कि जब हम अनुपात की तुलना अनुपात से करते हैं तो उसे हम समान अनुपात कहते हैं। बाकी जो अनुपात है वो बेसिकली एक तुलना ही करना होता है, समान राशि या समान जो भी है संख्या है उनकी आपस में तुलना करना ही क्या होता है, अनुपात कहलाता है। अब आइए सीधे हम प्रश्नों की ओर चलते हैं। अब देखिए पहला नंबर क्वेश्चन इस बुक का हमारे क्या है कि एक्स प्लस वाई अनुपाते जो है एक्स माइनस वाई बराबर क्या है, तीन बट्टे दो, मतलब तीन अनुपाते दो, यानी कि एक्स प्लस वाई और इसका अनुपात किससे है, एक्स माइनस वाई से, और ये दिया है तीन अनुपाते दो है। तो इसका मतलब यही होता है कि एक्स प्लस वाई का वैल्यू तीन है और एक्स माइनस वाई का वैल्यू क्या है, दो है। ये किसमें है, ratio में है। ये ध्यान रखिएगा कि ये मान जो है ये ratio में है। ratio में कहने का मतलब ये है कि ये तीस भी हो सकता है, ये बीस भी हो सकता है, ये साठ हो सकता है और ये आपका चालीस हो सकता है। और इसी तरह से आप कुछ भी कर सकते हैं कि ये दोनों समान अनुपात में है, ये अनुपात है, ये सिर्फ और सिर्फ तुलना है कि ये अगर दो है तो ये तीन होगा। तो अब इसको भी देखा जाए तो ये मतलब कहने का ये है कि इसका कितना गुना हुआ, ये ये अगर दो का कितना गुना हुआ तीन, तो तीन बटे दो गुना होगा। देखिए अगर गुना यहाँ निकालना चाहें तो ये दो का कितना गुना है, तीन बटे दो गुना, तो यहाँ पे तुलना है, ये भी क्या है दो का, ये बीस का कितना है, बीस का तीन बटे दो गुना है। तो कैसे देखिए, बीस का अगर हम तीन बटे दो गुना निकालें तो ये कितना हो जाएगा, ये आ जाएगा दस और ये हो जाएगा तीस, यानी कि हर जगह देखिए ये Ratio क्या रहेगा, सेम रहेगा, यानी ये तुलना किया गया है। तो यहाँ पे बेसिकली क्या दिया है, एक्स प्लस वाई की जो मान है, एक्स प्लस वाई वो तीन है, तीन Ratio, और एक्स माइनस वाई का क्या है, दो Ratio. तो हम इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, एक्स प्लस वाई और Ratio का मान मतलब अनुपात का मान होता है सीधे बटे, यानी एक्स माइनस वाई, इसको बराबर लिख सकते हैं तीन बटे दो। तो हमें देखिए और पूछा क्या है हमसे, पूछा है x square plus y square अनुपाते x square minus y square का मान क्या होगा, यही हमसे जानना चाह रहा है। तो सबसे पहले हमें यहाँ और एक्स और वाई का मान अलग अलग चाहिए, क्योंकि ये एक्स प्लस वाई का मान है, ये एक्स माइनस वाई का, तो इसको अलग अलग हम निकालेंगे। तो आप चाहें तो इसको तिरछा ऐसे मल्टीप्लाई करके भी एक्स और वाई का मान निकाल सकते हैं, लेकिन इसके लिए हमने आपको एक तरीका बताया है, योगांतरानुपात का नियम। क्या, योगांतरानुपात, योगांतरानुपात का नियम में क्या होता है कि एक्स बटे वाई सीधे सीधे हमें मान निकालना है, तो इसको हम दो को क्या करेंगे, तीन में जोड़ देंगे, तीन दो पाँच, और फिर तीन में से दो को घटा के नीचे लिख देंगे, यानी कि एक। तो एक्स का मान यहाँ से हमें पाँच मिल गया, वाई का मान मिल गया एक। अब यही चीज़ हम इसमें पुटअप कर देंगे जिसमें हमें मान निकालना है। तो पाँच एक्स के जगह पे पाँच रखेंगे तो क्या हो जाएगा पच्चीस, और वाई के जगह पे एक रखेंगे तो एक का स्क्वायर करेंगे तो एक, इसको रहने देंगे। फिर एक्स की जगह पे हम पाँच रखेंगे तो पच्चीस माइनस क्या हो जाएगा एक। अब यही अनुपात हमें निकालना है तो ये क्या हो जाएगा छब्बीस अनुपाते चौबीस, छब्बीस अनुपाते चौबीस को हम क्या लिख सकते हैं तेरह अनुपाते बारह, दो से काट देंगे तो ये तेरह और ये क्या आ जाएगा बारह। तो यही अनुपात हमारा हो जाएगा x square plus y square अनुपाते x square minus y square का। अब आइए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन संख्या दो पे। देखिए यहाँ पे कह रहा है कि एक कक्षा में साठ लड़के और लड़कियां हैं, मतलब मिला जुला के लड़के और लड़कियों की संख्या कितनी है, साठ है। इनमें से कौन सा लड़के और लड़कियों की संख्या का अनुपात नहीं हो सकता, मतलब ये है कि सही अनुपात नहीं है। तो कहने का मतलब ये है जो अनुपात होता है हमारा, जैसे मान लीजिए दो अनुपात तीन, कोई चीज़ दो अनुपात तीन में है, तो इसका मतलब ये भी हो सकता है कि बीस और पचास के भी Ratio में हो सकता है। इसका मतलब ये अगर तीन से इसको गुणा कर दे तो छः और ये पंद्रह, इसके Ratio में भी हो सकता है। तो कहने का मतलब इसका इसको जोड़ दिया जाए अगर बीस और पचास हो तो कितना होगा सत्तर, और इन दोनों को जोड़ दिया जाए तो सात, यानी कि सात Ratio बराबर सत्तर, तो एक Ratio का मान दस। तो दस से हमने जब मल्टीप्लाई किया तब ये बीस और पचास के Ratio में, पहले ये Ratio क्या था दो पाँच, अब हमने दस का मल्टीप्लाई दोनों तरफ किया तो क्या हो गया बीस और पचास। तो वहाँ से देखिए एक Ratio का मान हमने क्या निकाला दस। तो कहने का मतलब यही है कि यहाँ पे हम किसी भी संख्या से मल्टीप्लाई करें दोनों में तो ये मतलब इन दोनों का योग निकालेंगे तभी उसी संख्या से मल्टीप्लाई वाला संख्या निकल जाएगा।
और देखिए जैसे कि यहाँ पे साठ लड़के और लड़कियाँ हैं, साठ और लड़के और लड़कियों की संख्या को अगर मिला दिया जाए तो उस Ratio से क्या होना चाहिए, कटना चाहिए। जैसे कि यहाँ पे हमने अभी आपको समझाया कि बीस और पचास, देखिए इसको हम क्या कर सकते हैं, बीस और पचास भी कर सकते हैं दस का मल्टीप्लाई करके, तो बीस और पचास जोड़ेंगे सत्तर, और इन दोनों जब Ratio को जोड़ेंगे तो सात और ये सत्तर, तो सात से एक Ratio वाला ये एग्जैक्ट वैल्यू क्या होना चाहिए, विभाजित होना चाहिए, क्योंकि Ratio वही चीज़ होता है जो समान Ratio होता है। ये जो भी संख्या रही होगी उससे ये दोनों तरफ मल्टीप्लाई रहा होगा। जैसे कि इसको हम यक्स भी कह सकते हैं कि दो यक्स और ये पाँच यक्स है, तो यक्स क्या है, दोनों में मल्टीप्लाई रहा होगा, तभी कट करके हमारा क्या होगा, Ratio में वैल्यू आता है। ये सारी चीज़ें पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन यहाँ पे बता दे रहे हैं। तो कहने का मतलब ये जो एग्जैक्ट वैल्यू रहता है इन दोनों का योग, जो इन दोनों का योग यानी पाँच एक्स और दो एक्स दोनों को जोड़ दिया जाए तो क्या होगा, सात एक्स। ये सात एक्स क्या होगा, अगर ये सत्तर एक्स हो सकता है, सत्तर भी हो सकता है, अस्सी भी हो, जो भी है वो इस Ratio से क्या होना चाहिए, डिवाइड होना चाहिए। कहने का मतलब सीधे सीधे ये है। तो कह रहा है कि लड़कों और लड़कियों की संख्या क्या है, साठ है, तो कौन सा Ratio नहीं हो सकता, कौन सा अनुपात नहीं हो सकता, तो वही अनुपात नहीं होगा जो इनको डिवाइड नहीं कर पाएगा। तो छः एक सात, पहला जो ऑप्शन हमारा छः एक सात, ये इसको डिवाइड नहीं करेगा। देखिए सात Ratio का मान क्या है, साठ, तो एक Ratio का मान अगर यहाँ से देखें तो साठ बटे सात, यानी पूरा पूरा डिवाइड डिवाइड पूरा पूरा नहीं हो पा रहा है। अगर पूरा पूरा डिवाइड नहीं हो रहा तो इसका मतलब ये है कि ये जो अनुपात है लड़कों और लड़कियों का नहीं हो सकता, मतलब यही हमारा सही जवाब हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पूछ रहा है कि कौन सा नहीं हो सकता। बाकी देखिए ये तीन दो पाँच है, पाँच से ये साठ डिवाइड होगा तो ये भी हो सकता है। मतलब ये है कि देखिए फिर यहाँ पे तीन एक चार, चार ये भी डिवाइड कर सकता है तो एकदम बिल्कुल कर सकता है। फिर ये सात तीन दस, ये भी साठ को डिवाइड कर सकता है, कर सकता है। कहने का मतलब ये देखिए तीन दो पाँच, पाँच है ये, ये डिवाइड करेगा कितनी बार में आपका बारह पच्चीस साठ यानी बारह, तो इसका मतलब ये ये चौबीस रहा होगा, ये अड़तालीस रहा होगा, ये चौबीस हो सकता है। लड़कों की संख्या क्या हो सकती है चौबीस और लड़कियों की संख्या अड़तालीस, तभी क्या होगा ये वैल्यू डिवाइड हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे आप नहीं कर सकते हैं। अब आइए दूसरे क्वेश्चन, तीसरे नंबर के क्वेश्चन पे चलते हैं। अब देखिए तीसरे नंबर के क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि पंद्रह और पैंतालीस का तीसरा अनुपात, तीसरा अनुपात देखिए इसको अभी हम समझेंगे कैसे निकालते हैं। पहले ये समझ लीजिए कि जब आपको चार संख्या दे, चार अनुपात दे दिया जाए, मान लीजिए ए बी, ये दोनों अनुपात है, B sorry C and D, ये दोनों मतलब चारों हैं, ये और बी, ए बी, ए अनुपात है बी और उसके बाद सी अनुपात है डी, ये क्या है, अगर मान लेते हैं कि समान अनुपात में है, क्या है समान अनुपात में, इसका मतलब ये होता है कि ए बट्टे बी बराबर सी बट्टे डी। ये चार चीज़ ध्यान रखिएगा, ए बी सी डी अगर ये समान अनुपात में है इसका मतलब वो ये होता है कि ए अनुपात बी समान अनुपात, इसको बोलते हैं समान अनुपात, या इसको आप बराबर भी कह सकते हैं। सी अनुपात डी, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, ए बट्टे बी, तो इसको कैसे लिख सकते हैं, सी बट्टे डी। अब देखिए, अब इन चारों में से किसी दो को दे सकता है आपको, किसी तीन को दे करके किसी एक का मान पूछ सकता है। जैसे देखिए, अब यहाँ से आपसे तीसरा अनुपात पूछ रहा है, लेकिन आपसे अगर पूछ दे कि पहला अनुपात क्या होगा, पहला अनुपात क्या है, ए है। ए का मान जब पूछेगा तो ए की वैल्यू निकालने के लिए आप क्या कर सकते हैं, बी को हम इधर पक्षांतर कर सकते हैं, तो बी इंटू सी बाई क्या कर सकते हैं, डी कर सकते हैं। तो ये पहला अनुपात हो गया। इस तरह से हम पहला अनुपात निकालते हैं। देखिए आपसे द्वितीय अनुपात पूछ सकता है, तो द्वितीय अनुपात जब भी आपसे पूछेगा तो देखिए द्वितीय अनुपात क्या है, हमारा बी है। तो जब द्वितीय अनुपात आपसे पूछेगा तो वो दो वैल्यू केवल देगा, केवल क्या, कौन सी वैल्यू देगा, दो वैल्यू दे देगा। इसका मतलब ये होता है कि ये इस तरह से होता है, मतलब द्वितीय अनुपात जब पूछेगा तो बी दोनों तरफ होता है, ठीक है। तब वहाँ पे क्या करता है, आपको जब द्वितीय अनुपात निकालना होता है तो जो बीच वाला होता है, जो बीच वाला ये होता है, इसका रूट में कर करके बी स्क्वायर ये निकाल लिया जाता है। सॉरी, द्वितीय अनुपात के लिए आपसे दो अनुपात देगा, कौन कौन सा देखिए, ये थोड़ा सा गड़ मिस्टेक हो गया है। द्वितीय अनुपात के लिए आपको दो देगा, दो वैल्यू देगा, ऐसे ए और बी देगा। तो इसका मतलब ये है कि देखिए ये अनुपात कैसे बनेगा, ए अनुपात बी, ये समान अनुपात क्या बनेगा, बी अनुपात ए, इस तरह से बनता है। तो द्वितीय अनुपात जब पूछता है तो इसको हम लिख कैसे सकते हैं, ए बाई बी, और बराबर में क्या लिख सकते हैं, बी बाई ए। तो इसको हम अगर देखें तो ए स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, सॉरी बी स्क्वायर हमें निकालना है तो बी स्क्वायर बराबर हम क्या कर सकते हैं, इन दोनों का मल्टीप्लाई यानी कि ए स्क्वायर। तो बी बराबर अगर देखा जाए तो ए का स्क्वायर कर देंगे, रूट में हो जाएगा। देखिए इसको जब स्क्वायर इधर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, रूट में, यानी जो एक वैल्यू आ गई उसको हम क्या कर सकते हैं, रूट में कर सकते हैं। देखिए तीसरा नंबर क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है कि पंद्रह और पैंतालीस का तीसरा अनुपातिक क्या होगा। पंद्रह और पैंतालीस का तीसरा अनुपातिक, तो एक चीज़ ये फार्मूला ध्यान रखिएगा कि जब भी आपसे तीसरा अनुपात पूछे या तृतीय अनुपात पूछे, इस तरह से कह सकता है तृतीय अनुपात या तीसरा अनुपात। जो तीसरा अनुपात आपसे पूछे तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, जो ये दूसरी वैल्यू होती है उसको हम दो बार मल्टीप्लाई करते हैं, पैंतालीस गुणे पैंतालीस, और जो पहली वैल्यू होती है उससे हम क्या करते हैं, भाग कर देते हैं। देखिए ये सारी चीज़ें ये एक Ratio proportion में अच्छे से आपको सिखाया जाता है, तो इसमें एक कंसेप्ट बनता है, वो अभी हम यहाँ पे डिस्कस नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे, देखिए अगला क्वेश्चन हमारा है तृतीय अनु, तीसरा नंबर क्या करा है कि पंद्रह और पैंतालीस का तीसरा अनुपाती क्या होगा। तो जब तीसरा अनुपाती पूछा जाता है तो आप लोग एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जब भी आपसे तृतीय अनुपात पूछे तो दो वैल्यू आपका दिया रहेगा, इस तरह से पंद्रह और पैंतालीस, ये दो वैल्यू दिया रहेगा। तो हमको बेसिकली क्या करना होता है, इन दो वैल्यू जो दूसरी वैल्यू होती है उसको दो बार गुणा करना होता है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। दो बार इसको गुणा करेंगे और पहली वैल्यू से क्या कर देंगे, भाग कर देंगे। इसी को सॉल्व कर लेंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। जैसे कि इसको हम पाँच से काट सकते हैं तीन बार में, इसको पाँच से काट सकते हैं नौ बार में, फिर इसको हम तीन से काट सकते हैं तीन बार में। तो पैंतालीस तीन है, ये आपका हो जाएगा पाँच तीन पंद्रह और चार तीन बारह एक तेरह, यानी एक सौ पैंतीस। तो इसका जवाब क्या हो जाएगा, एक सौ पैंतीस। आप हमेशा ध्यान रखिएगा, जब भी तृतीय अनुपात पूछे तो दूसरे को दो बार मल्टीप्लाई करके या दूसरे का स्क्वायर करके हम पहले से क्या करते हैं, भाग कर देते हैं। आइए अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, चार नंबर पे। देखिए चार नंबर के क्वेश्चन में कह रहा है कि यदि दो गोलों के पृष्ठीय क्षेत्रफल का अनुपात क्या है, उनचास अनुपात पच्चीस है, तब उनके आयतन का अनुपात क्या होगा। तो यहाँ किसका अनुपात दिया गया है, क्षेत्रफल का। किसके क्षेत्रफल का, गोले का। तो गोले का क्षेत्रफल क्या होता है, पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है फोर पाई आर स्क्वायर. तो दो गोले हैं तो एक की त्रिज्या मान लेते हैं आर वन है, तो four pi R one square. पहले के जो है क्षेत्रफल क्या हो गया, four pi R one square, और दूसरे का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, four pi R two square. यहाँ हमको दिखाई दे रहा है कि ये फोर पाई से फोर पाई क्या हो जाएगा, कट जाएगा। तो यहाँ अनुपात किसका बन रहा है, त्रिज्या का, यानी R one square R two square, ये हमारा अनुपात बन रहा है। इसका मतलब ये है कि दोनों गोलों के त्रिज्या के स्क्वायर का अनुपात यहाँ दिया है। तो अगर यहाँ से हम देखें आर वन तो क्या हो जाएगा, तो इसका स्क्वायर रहा होगा तो किसका, यानी सात का स्क्वायर, यानी इसका वर्गमूल निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, सात। और इस तरह से are to को अगर देखें तो ये किसका स्क्वायर रहा होगा, तो पाँच का, इसका वर्गमूल निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, पाँच। यानी जो त्रिज्या का अनुपात हमें मिल गया वो क्या मिल गया, सात अनुपाते पाँच। ये त्रिज्या का अनुपात मिल गया सात अनुपाते और पाँच। अब कह रहा है कि आयतन का अनुपात क्या होगा, तो गोले का आयतन क्या होता है, चार बट्टे तीन पाई आर क्यूब, ये होता है आयतन का जो है फार्मूला। तो यहाँ पे हम कहते हैं त्रिज्या दो है तो हम दोनों का अनुपात निकालेंगे तो चार बट्टे तीन और पाई और are to cube, ये हो गया हमारा जो है आयतन का फार्मूला। तो चार बट्टे तीन पाई से चार बट्टे तीन पाई कट गया। इसका मतलब ये है कि आर वन का क्यूब हमें करना है और are to का क्यूब। तो आर वन का क्यूब करेंगे तो क्या आ जाएगा, सात का क्यूब तीन सौ तिरालीस और are to का क्यूब पाँच का क्यूब मतलब एक सौ पच्चीस। तो हमारा आयतन का रेशियो क्या बन जाएगा, तीन सौ तिरालीस अनुपाते एक सौ पच्चीस। तो ऑप्शन नंबर आपका ए सही हो जाएगा। आइए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, पाँच नंबर पे।
देखिए कह रहा है कि एक आदमी कुछ पेन एक बट्टे तीन, एक बट्टे चार, एक बट्टे पाँच, एक बट्टे छः के अनुपात में ए, बी, सी और डी में वितरित करता है, तब आदमी के पास पेनों की न्यूनतम संख्या कितनी होगी। तो देखिए हमें पेनों की न्यूनतम संख्या अगर निकालना है तो न्यूनतम संख्या हम कब कैसे निकाल सकते हैं, ये जो Ratio है उनको हम ऐड करेंगे, जितना भी Ratio रहेगा उनको ऐड करके देखेंगे कि न्यूनतम ये कितना Ratio बन रहा है, न्यूनतम कितना बन रहा है वही हमारा न्यूनतम पेनों की संख्या होगी। तो सबसे पहले हमें Ratio निकालना होगा, तो एक बट्टे पाँच, एक बट्टे चार, एक बट्टे सॉरी एक बट्टे तीन, एक बट्टे चार, एक बट्टे पाँच, एक बट्टे छः, इसका अगर एग्जैक्ट Ratio निकालें तो क्या आएगा। देखिए इसको Ratio में हम कैसे निकालते हैं, तो देखिए एक बट्टे तीन, एक बट्टे चार, एक बट्टे पाँच और क्या है एक बट्टे छः है। तो इनको अगर हम देखें तो निकालना कैसे होता है, सबसे पहले हम करते हैं कि ये देखिए बटे में है सब, तो सभी का बटे हम क्या करते हैं सेम करते हैं, यानी हर सभी का हम क्या करेंगे बराबर करेंगे। बराबर करने के लिए क्या होगा, इनका हम लेते हैं एलसीएम, इनका अगर एलसीएम ले तो इनका एलसीएम क्या आएगा साठ आएगा, इनका एलसीएम लेते हैं साठ। अब जब सबका हर क्या हो गया बराबर, तब हमें पता चलेगा कि किसका अंश कितना होगा। तो ये साठ है, तीन से भाग देंगे तो कितनी बार जाएगा बीस बार, इसका अंश कितना हो जाएगा बीस। इसको देखें तो पंद्रह बार जाएगा तो ये पंद्रह हो गया, इसको देखें तो बारह बार जाएगा और इसको देखें तो दस बार। तो अभी Ratio को अगर सभी Ratio को हम जोड़ दें तो कितना आ जाएगा, देखिए दस, दस दस बीस, दस तीस, तीस बीस पचास और पचास सात सत्तावन, यानी सत्तावन Ratio बन रहा है सभी का मिनिमम Ratio. तो मिनिमम पेनों की संख्या कितनी हो सकती है, सत्तावन हो सकती है। मैक्सिमम कितना भी हो सकता है, मैक्सिमम क्या होगा इसका एक मल्टीपल, दो मल्टीपल, तीन मल्टीपल, यानी सत्तावन के Ratio में मल्टीपल करते चले जाएंगे तो अनंत तक एक पेनों की संख्या अधिकतम हो सकती है। तो न्यूनतम कितनी हो सकती है सत्तावन, इससे कम नहीं हो सकती है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं छः नंबर पे। देखिए यहाँ छठे नंबर के क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, तीन, सात और पंद्रह का चौथा अनुपात समानुपात क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे ये पहले अभी कुछ देर पहले क्या कौन सा क्वेश्चन तीसरे नंबर पे पूछा था, तृतीय अनुपात। यहाँ क्या पूछ रहा है चौथा अनुपात। आपसे द्वितीय अनुपात भी पूछ सकता है, प्रथमानुपात। ज़्यादातर संभावना रहती है कि द्वितीय और तृतीय पूछा जाता है। तो देखिए इसको ये है क्या चीज़, इसको हम समझा देते हैं। देखिए जब भी आपको चार Ratio दे दे, चार Ratio होता है, जैसे मान लीजिए ए बी और सी और डी, ये अगर कह दे कि समान अनुपात में है, इसका मतलब ये होता है कि ए अनुपाते ए अनुपाते बी अनुपा समा बी और समान अनुपाते सी अनुपाते डी, ये चार Ratio हैं। तो इसका मतलब ये होता है ए बाई बी, और ये बराबर सी बाई डी। ये बेसिकली इसका मतलब होता है। तो यहाँ देखिए क्वेश्चन कैसे बनाता है। यहाँ आपसे जब पहला अनुपात पूछेगा तो वो क्या करेगा, बी को दे देगा, सी को दे देगा और डी को दे देगा, इन तीनों को दे देगा और आपसे प्रथमानुपात पूछेगा। तो प्रथमानुपात का मतलब यही है कि ए का मान हमसे पूछना चाहेगा और बी सी डी का मान दे देगा। तो आप क्या करेंगे, बी और सी, यहाँ से बी को पक्षांतर करेंगे तो बी सी बाई डी कर देंगे तो ए का मान आ जाएगा। जब भी आपसे प्रथमानुपात पूछे तो ये ध्यान रखिएगा, प्रथमानुपात, ये आ गया प्रथमानुपात। जब भी आपसे द्वितीय अनुपात पूछे, द्वितीय अनुपात, इस चीज को सीख लीजिए, याद रखिएगा ये चीज, द्वितीय अनुपात। तब आप क्या करेंगे, देखिए जब भी द्वितीय अनुपात आपसे पूछेगा तो वो सिर्फ और सिर्फ ए दे देगा, ए का मान देगा और सी का मान देगा, ए का मान देगा और सी का। इसका मतलब ये होता है कि द्वितीय अनुपात मान लेंगे आप बी, द्वितीय अनुपात क्या मान लेंगे बी। जब भी द्वितीय अनुपात पूछता है तो ये भी बी रहता है और ये भी बी रहता है, यानी एक और चार का ये जो डी के जगह पे वैल्यू थी उसका मान पहला और चौथा मान देगा और आपसे द्वितीय अनुपात पूछेगा, यानी कि जो बी रहेगा वहाँ पे आपको बी दूसरा और तीसरा दोनों को मान के चलना होता है। तो यहाँ से बी का मान अगर आपको निकालना हो तो ए बाई बी करेंगे, बराबर क्या करेंगे बी बाई सी। यहाँ से देखा जाए तो ये बी स्क्वायर और बराबर क्या हो जाएगा ए सी। तो यहाँ से बी अगर देखें द्वितीय अनुपात क्या हो जाएगा रूट में ए इंटू सी। तो ज़्यादा आपको यहाँ दिमाग नहीं लगाना, बस आपको इतना जानना है कि जब भी आपसे द्वितीय अनुपात पूछे तो जो दो वैल्यू आपके एग्जाम में दे रहे हैं, जैसे कि दो और तीन का दे देगा, दो और तीन का द्वितीय अनुपात, तो सीधे सीधे आपको क्या करना है, दो और तीन का गुणा करना है और करणी में कर देना है। बस इतना ही ध्यान रख के यहाँ चलिए। द्वितीय अनुपात के लिए ये हो गया। जब भी आपसे तृतीय अनुपात पूछे, क्या पूछता है, तृतीय अनुपात। जब भी आपसे तृतीय अनुपात, अनुपात पूछता है तो आपको दो वैल्यू देगा। अभी जैसे कि हमने तीसरे क्वेश्चन में देखा दो वैल्यू देता है। दो वैल्यू वो कौन कौन से वैल्यू देता है, देखिए वो देता है हमको, वो हमको सिर्फ और सिर्फ देता है, जैसे मान लीजिए ए दे देगा और बी दे देगा, और जो तीसरा अनुपात पूछता है मतलब ये जो बी है ये यहाँ भी तीसरे नंबर पे भी बी होता है, उसका सिर्फ और सिर्फ मकसद क्या रहता है, इसका मान पूछना। तृतीय अनुपात में उसका मकसद रहता है ये वैल्यू पूछना। तो अब यहाँ से हमें यक्स का मान कैसे पता चलेगा, तो ए बाई बी बराबर क्या होता है बी बाई एक्स। तो यक्स का अगर हमें मान निकालना तो यक्स को हम यहाँ ले आएंगे और ये क्या हो जाएगा बी गुणे बी यानी बी स्क्वायर बटे ए। ध्यान रखिएगा जब भी आपसे तृतीय अनुपात पूछे तो जो दूसरी वैल्यू दी रहती है, जैसे दिया था अभी हमने कुछ देर पहले बचा दो वैल्यू दिया है, तो दो दूसरी जो वैल्यू है इसको हम बी मानेंगे और इसका स्क्वायर करके तीन से क्या कर देंगे डिवाइड। तो इस तरह से तृतीय अनुपात निकालते हैं। और चतुर्थानुपात निकालने का मतलब ये है कि आपको तीन वैल्यू देगा, ए बी और सी दे देगा और आपसे डी पूछेगा, कहने का मतलब डी। तो यहाँ तीन वैल्यू दिया है, जैसे इस क्वेश्चन को देखते हैं, यहाँ तीन वैल्यू दिया है, तो यहाँ पे अगर इसको हमें देखिए अगर सॉल्व करना हो ए अनुपात बी और ये समानुपात सी अनुपात डी, तो हम कैसे करेंगे, हम क्या करते हैं ए बाई बी बराबर क्या करते हैं सी बाई डी। तो यहाँ से हमें क्या निकालना है डी का मान, तो डी को हम यहाँ लाएंगे और ये क्या हो जाएगा बी इंटू सी बाई क्या हो जाएगा ए। ये हमारा हो गया, ये डी का मान है निकालने के लिए, ये चतुर्थानुपात हो गया। देखिए हमने प्रथमानुपात कैसे निकालता है ये भी बताया, द्वितीय फिर तृतीय यहाँ बताया, ये द्वितीय का मान आया, ये तृतीय का, ये चतुर्था के लिए है, चतुर्थानुपात यानी चौथा अनुपात समानुपात। तो देखिए यहाँ पे हमें चौथा समानुपात निकालने के लिए तीन वैल्यू दिया है, तो हम क्या करेंगे, तीन वैल्यू दिया है तो डी हमें निकालना ही है, यानी चौथा अनुपात निकालना है। तो बी इंटू सी यानी कि सात गुणे पंद्रह, क्या करेंगे सात गुणे पंद्रह और बटे में क्या करेंगे तीन, ए का मान क्या करेंगे बटे में। ये ध्यान रखिएगा, ये याद रखना पड़ता है, ऐसे एग्जाम में ये आपको याद नहीं रहेगा तो आप कर नहीं पाएंगे, इसलिए इस पर आप प्रैक्टिस करके जाइएगा। इसको हम तीन से काट देंगे पाँच बार में, तीन से कट जाएगा पाँच बार में, तो आंसर क्या आ जाएगा आपका पैंतीस आ जाएगा, यानी इसका चतुर्थानुपात क्या हो जाएगा पैंतीस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका कौन सा सही हो जाएगा सी। अब आइए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं सात नंबर पे। देखिए सात नंबर में क्या कह रहा है कि आयत की लंबाई चार से पाँच बढ़ाई गई और चौड़ाई क्या हुआ तीन से दो घटाई जाती है, तब क्षेत्रफल की किस अनुपात से कम होगा। तो कहने का मतलब ये है कि आयत की लंबाई है पहले क्या थी चार, फिर बढ़ा के कर दिया गया पाँच, फिर उसके चौड़ाई यानी बी का मान क्या था पहले था तीन और बाद में घटा के कर दिया गया दो। तो कह रहा है कि आयत के जो है क्षेत्रफल पे क्या प्रभाव पड़ेगा यानी कितना कम होगा। तो देखिए आयत का क्षेत्रफल क्या होता है लंबाई गुणे चौड़ाई, यानी इन दोनों का गुणनफल चार तिहाई बारह, फिर इन दोनों का गुणनफल लंबाई गुणे चौड़ाई, पहले लम, बाद में लंबाई क्या हो गई पाँच और चौड़ाई क्या हो गई दो, तो बाद में क्षेत्रफल क्या हो जाएगा दस, यानी पहले क्षेत्रफल था बारह अब कितना हो गया दस। तो कह रहा कि अब अनुपात इन दोनों का क्या होगा, तो अनुपात निकालने के लिए इसमें कॉमन क्या है दो, तो दो से हम इसको काट देंगे छः बार में और दो से इसको काट देंगे पाँच बार में, तो अब नया अनुपात क्या बन जाएगा उसके क्षेत्रफल का, तो छः से पाँच यानी कितना घटा, पहले छः था अब पाँच हो गया, इस अनुपात में घटेगा। यही आपसे जानना चाह रहा था, तो ऑप्शन नंबर आपका कौन सा सही हो जाएगा डी सही हो जाएगा। अब आइए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं आठ नंबर पे। अब देखिए आठ नंबर के क्वेश्चन में आपसे क्या पूछ रहा है कि ए बाई बी यानी कि ए बटे बी बराबर क्या दिया है दो अनुपात तीन यानी दो बटे तीन, यानी ए की वैल्यू यहाँ से दो हम रख सकते हैं, बी की वैल्यू तीन। लेकिन एक चीज़ यहाँ ध्यान रखिएगा, जब भी अनुपातिक वैल्यू है, ये कौन सी वैल्यू है अनुपातिक, अनुपातिक वैल्यू हम तभी किसी मान में पुटअप कर सकते हैं जब भी यहाँ अनुपात में मान पूछे, जैसे कि इतना अनुपात है इतना पूछ रहा है, तभी हम इस वैल्यू को इसमें पुट कर सकते हैं डायरेक्ट, वरना हमें निकालना होता है। जैसे कि किसी समीकरण को अगर दे दिया जाए सिर्फ और सिर्फ पाँच A cube minus two A square B, तो यहाँ पे हम नहीं पुट करेंगे जब तक यहाँ समानुपात मतलब अनुपात में कोई और चीज़ ना दिया हो। यानी कि कहने का मतलब ये है कि अनुपातिक वैल्यू हमेशा किसमें, अनुपातिक मान में ही प्रयोग कर सकते हैं। तो देखिए ये भी अनुपात में ही मान निकालना है और ये अनुपातिक वैल्यू है, तो हम आराम से यूज कर सकते हैं। तो यहाँ क्या कह रहा है कि पाँच A cube minus two A square B, तो ए की जगह पे हम क्या रखेंगे दो, तो दो का क्यूब होता है आठ, तो पाँच गुणे हम क्या कर देंगे आठ कर देंगे। ए की जगह पे दो रखेंगे तो दो का क्यूब क्या हो जाएगा आठ, माइनस दो गुणे दो गुणे दो का स्क्वायर कर देंगे तो कितना हो जाएगा चार हो जाएगा। और फिर बी है तो बी का मान रखेंगे तीन, ये हो गया। फिर अनुपात, फिर थ्री रखेंगे, यहाँ पे थ्री है, फिर ए का वैल्यू रखेंगे तो दो, यहाँ पे क्या हो जाएगा बी का स्क्वायर करेंगे यानी तीन का स्क्वायर नौ, माइनस बी का क्यूब करेंगे तो कितना हो जाएगा सत्ताईस। अब इसी को सॉल्व करना हमें, तो देखिए पाँच अट्ठे चालीस माइनस चार तीन बारह दूना चौबीस, अनुपात क्या हो जाएगा तीन दूना छः नवा चौवन, चौवन माइनस सत्ताईस। तो इसको अगर हम घटा दें तो कितना बचेगा यहाँ पे बचेगा सोलह, अनुपात ये क्या हो जाएगा सत्ताईस। तो इसका मान क्या आ गया, ये जो वैल्यू दिया था इसका मान अगर हमें निकालना था तो कितना आ गया सोलह अनुपाते सत्ताईस। तो यही हमारा सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सोलह अनुपाते सत्ताईस। आइए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं नौ नंबर पे। अब देखिए नौ नंबर के क्वेश्चन में आपसे फिर तृतीय अनुपात या तीसरा अनुपात पूछ रहा है। तो तीसरा अनुपात हम क्या फार्मूला आपको बताएँ, B square by A. B square मतलब जो दूसरे नंबर पे है यानी पंद्रह गुणे पंद्रह करेंगे और बटे में क्या ए मतलब नौ, तीन त्रिक का नौ और तीन पचे पंद्रह, फिर ये तीन से कट जाएगा पाँच बार में, तो इसका अनुपात क्या आ जाएगा पच्चीस, यानी तीसरा अनुपात क्या आ जाएगा पच्चीस आ जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दस नंबर पे। देखिए दस नंबर के क्वेश्चन में दिया है ए बाई बी बराबर क्या सात बट्टे नौ, यानी ए बट्टे बी बराबर क्या दिया है सात बट्टे नौ दिया है, यानी ए का मान क्या हो गया सात, बी का मान क्या हो गया नौ। फिर यहाँ से कह रहा है कि बी बट्टे सी बराबर क्या है तीन बट्टे पाँच, यानी बी का मान यहाँ क्या दिया है तीन, सी का मान क्या दिया है पाँच। तो आपसे क्या जानना चाह रहा है ए और बी और सी का अनुपात क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे बी का मान है नौ, यहाँ पे क्या है तीन, तो बी का मान दोनों जगह अलग अलग है, तो इसको हमें समान कर लेना चाहिए यानी बराबर कर लेना चाहिए। तो बराबर हम कैसे करेंगे, यहाँ नौ है तो इसको नौ बनाने के लिए हम क्या करेंगे तीन से गुणा। जब आप ऊपर से तीन से गुणा करेंगे तो आपको नीचे भी तीन से गुणा करना पड़ेगा। अब देखिए ए का मान क्या मिल गया हमें सात मिल गया, बी का मान अब क्या मिल गया यहाँ भी नौ यहाँ भी नौ तो नौ, और सी का मान क्या मिल गया तीन पचे पंद्रह। तो अब हम कहें कि ए बी सी का अनुपात क्या हो जाएगा, तो ए का मतलब सात, बी का मतलब नौ, सी का मतलब क्या हो गया अब ये तीन पचे पंद्रह है, ये क्या हो गया पंद्रह, यानी अनुपात क्या मिल गया ए बी सी का सात नौ पंद्रह।
तो कौन से ऑप्शन में है? डी में, सात नौ पंद्रह, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अब आइए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, ग्यारह नंबर पे। सॉरी, इस वीडियो में हम यहीं तक रहने देते हैं। अब बाकी के जो क्वेश्चन बचे हैं आपके वो आपके अगले वीडियो में सॉल्व कराए जाएंगे। बाकी वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताते रहें। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।